नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी टूप चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं 6, 7 और 8 फरवरी मकर रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आपके जीवनकाल में बहुती बड़ा चमतकार होने वाले हैं जिहां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि अब आपके जीवनकाल में सारी दुखों का अंत होने वाले हैं अब आप सबी के जीवन काल में खुसियों की बारिस होने वाली है। जिहां दोस्तों, हम आप सबी को बता दें कि पिछले कई समयों से आपकी जीवन काल में लगातार दुख समस्याय और परेशान ही चल रही थी। कभी भी उमीद की नई किरन आप सबी के जीवन काल पर नहीं जगी और दोस्तों आप अपने जीवन काल में बहुती ज़्यादा परिशान हो गए लेकिन दोस्तों आप सबी को बता देगी आप यह बात तो जानते हैं कि भगवान के घर देर है अंधेर नहीं जी हां दोस्तों भागवान अपने भक्तों की मदद जरूर करते हैं भले वह अपना रूप में नो आए लेकिन दोस्तों रूप बदल कर किसी संकेत के दोरा उनके एसे मदद करते हैं उनके जीवनकाल में एसे चमतकार करते हैं कि दोस्तों उनका जीवन ही बदल जाता है जिहां दोस्तों और अब आप सभी के जीवन काल में जो ग्रहों की इसितीव बनने वाली है, जो ग्रहों में गोचार होने वाले हैं, आपको बहुती बढ़ा धन देने वाले ग्रह हैं, जिहां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि मालक्षमी आपको इसे संक्यत देने वाले हैं इसे खुश खबरियां देने वाले हैं जो कि दोस्तों आपको करोणों के मालिक बनने से अब कोई नहीं रोख सकता जिहां दोस्तों अगर आप इनकी पहचान कर लेंगे तो दोस्तों यकीन मानिए यह आपके पूरा जीवन ही बदल कर रख देगा जिहां दोस्तों साथे साथ दोस्तों आपको अपने जीवन काल में कौन से शाबधानिया रखनी है ताकि दोस्तों फिर से यह समय आपकी जीवन काल में नो आए जी हाँ दोस्तों इनके लिए दोस्तों बहुती अच्छे उपाय हैं जिनसे दोस्तों मालक्षमी आपसे बहुती ज़्यादा प्रशन होगे और धन की कमी आपके जीवन काल पर कभी भी नहीं होगी तो दोस्तों वीडियो को आंथ तक देखिएगा क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी में हैत्वपून जानकारी को भी जानेंगे कि ऐसे में आपको कौन शेकार आपके लिए भागे चाले होंगे और किन-किन छेतरों में आपको कार करने से लाप की प्राप्ती होगी और मालक्षमी जी के आसिरवात से आपके घर के माहुल में पारिवारिक जीवन में परते एक चेतर में क्या-क्या सुधार होंगे तो दोस्तों अं तक देखिएगा, उससे पहले दोस्तों जो इकती वीडियो को लाइक करके कमेंट बोक्स में सच्चे मन से जैमालक्षमी लिखेंगे दोस्तों मालक्षमी जी के आसिरवात आप सभी को प्राप्थ होगा तो दोस्तों जरू लिखेगा अर्दी आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्स्ट्राइब कर लें साथी बेल आइकन को प्रेश करके आल पर स्लेट कर लें तो अई दोस्तों बात करते हैं शुरूआत करते हैं श्री कृष्ण जी के एक अच्छे ज्यान से एक अच्छे विचार से जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इक्छा सक्ति जागरित होगी से काता है इस्वर से मांग वो सब की सुनने वाला है बाइं तरबाला जबाब देता है चुप कर मुर्ख तब एक दिन राजा ने अपने मंतिरे को बुलाया और कहा कि मंदिर में दाइं तरब जो विखारी बेड़ता है वो हमेशा इस्वर से मांगता है तो अवस इस्वर उसकी सुनेगा लेकिन जो बाइं तरफ बेड़ता है वो हमेशा मुझसे ही मांग करते रहता है तो तुम ऐसा करो कि एक बड़े से बरतन में खीर भरकर उसमें स्वर्ण की मुद्रा डाल दो और वह उसको दे आओ मंतिरे ने ऐसा ही किया अब वह भीखारी मजे से खीर खाते खाते दूसरे भीखारी को चिलाता हुआ बोला बड़ा आया इस वर्देगा यह देख राजा से मांगा मिल गया ना खाते खाते जब इसका पेट भर गया तो उसने बची हुए खीर का बरतन उस दूसरे भीखारी को दे दिया और कहा ले पकड तू भी खाले मुर्ख अगले दिन जब राजा आया तो देखा कि बाई तरवाला भीखारी आज भी वेसे ही वेसा बेठा है लेकिन दाई तरवाला गायब है राजा ने चोकर उससे पूछा क्या तुझे खीर से भरा बरतन नहीं मिला विखारी बोला जी मिला था रा मैंने उसको देकर कहा मुर्ख हमेसा कहता रहता है इस वर देगा इस वर देगा ले खाले राजा मुस्करा कर बोला अवसे इस वर ने इसे दे ही दिया जिहां दोस्तों अगर आप हमारे इन बातों से शामत हैं स्री कृष्ण जे के अच्छे ग्यान से शामत हैं तो दोस्तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराशा लाइक अवस्य कर दें और इनके लिए लिग दें जैश्रे कृष्ण राधे राधी तो यह दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि मालक्ष में आपके जीवन काल में क्या-क्या चमतकार करने वाले हैं आपके घर के माहुल में परेव जिनस वेपार में क्या-क्या खुश खबरियां देने वाले हैं और दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको वह उपाई बताने वाले हैं जो कि दोस्तों आप मात्रे एक बार कर लेंगे तो दोस्तों आपका जीवन ही बदल जाएगा जिहां दोस्तों ग्रिशिती बहुत ही लेगा ग्रह गोचर आपके पक्ष में है पर तो कोई भी लक्ष हासिल करने के लिए गतिवीदियों में सलिका रखना भी बहुत ही जरूरी है हालाकि घर से समंधित जिम्मेदारियों को आप बहुत ही संजदेगी और गंभिरता से निभाएंगे होना थवा मेल के माद्यम से कोई खास समाचार मिल सकता है तो मालक्ष मीजी के आसिरवात से आपका समय में सकार्तमक बदलाव आ रहा है पिछले कुछ समय से चल ही समस्तिया में आज कुछ सुधार महसुष होगा और आप भरकूर एनरजी महसुष करेंगे परिवार से जोड़ी कुछ महतुपुन फैसले लेने पर सकते है पन्तों यह फैसले बहुत ही सकार्तमक ही रहेंगे पहले दिन की सुरात बहुत ही सुखत घाटना से होगी गिरे से कुवे दूर होगे रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा वापस मिल जाने से बहुत ही रात मिलेगी यहां को किसी खास कार के पड़ती किये गए परियासा में सफलता मिलने के योग बन रहे है तो आपका समय बहुत ही सकारातमक है परिवार जनों के साथ कुछ शमय व्यतित करके आप खुद को तरो ताजा महसूस करेंगे आपकी योगता और कावलियत की भी लोग तारीप करेंगे इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दुन में कुछ शाबधानिया भी देख कर चलनी होगी किसी अंजान व्यक्ति से आपको कोई धोखा भी मिल सकता है इसलिए किसी पर भी आँख मुंद कर विश्वास न करें धैर और स्यम के साथ काम लें जल्दवाजे से कम बिगर सकते हैं किसी वियातरा को इस वक्त अस्तगीती रखना उचित है बिजनस बढ़ाने के लिए नई योजना बनेगी जोकी सार्थक रहेगी लेकिन फेशले खूधी लें जोकिम भरे काम में समय और पैसा ना लगाए नुकसान हमने की असंका है ध्यान रखें कि कहीं बादचीत करते समय गलत सब्दों का प्रयोग ना करें और नहीं कोई निरने लेने में जल्दबाजी करें वाना इसे समंद में खटास आ सकती है दोस्तों बिजनस में नए काम की सुरुवत फाइदेमन रहेगी सोच विचार करने से ज़्यादा समय न लगाएं वैपसाई गति वीदियों में सभी नेने शमही लेने का प्रयाश करें दुसरों की सला गलत हो शकती है कापी समय से अठके हुए कारे पूर्ण करने का उचीत समय है अपने वैपसाई में नया प्रयोग करना लाबदायक रहेगा नुक्र में उन्नति के आसार है आप भी दोस्तों ध्यान रखें कि ज़्यादा पाने के चकर में अपना नुकसान भी कर सकते है इसलिए सांत रहकर और सहज तरीके से अपने कारे को पूराज करते रहे आपकी वैपसाई योजना शफल रहेगी अपने दिर इक्षा सकती से काम सांधान तरीके से पूरा करेंगे किसे भी तरह की डिल करने से पहले उसे जड़ी उचीत जानकारी जरूर ले ले वहीं दोस्तों आपके लव लाइप के बारे में बात करें तो पती पत्ने के विज उचीत समान जस रहेगा जिससे आत्म भी स्वास और आत्म बल में ब्रिदी होगी दोस्तों पती पत्ने आपसे समान जसे से घर की विश्ता मदूर बना कर रखेंगे प्रेम समन्दों में भी नजदी की आएगी दोस्त आपके स्वास्त के बारे में बात करें तो मौसम का असर आपके स्वास्त पर हो सकता है यह समय अपना इंफुस सिस्टम इस्टरंग बनाने के लिए उचीत अहार लें वर्तवान नकारतों वतारण की बज़त से सावधाने रखना उचीत रहेगा आरेधिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें दोस्तों मैं बात करें था आपके उपाय के बारे में दोस्तों हर सुक्रवार के दिन मंदिर में जाकर मा लक्षमी और भगवान बिशनु को लाल रंग का फूल अरपित करें और परती दिन सुबह उठकर असनान यादि करके तामबे के लोटे से तुलसी को जल अरपित करें और तुलसी के पत्ते को लोटे में डाल कर पूजा करें अब इस जल को घर के परती एक अस्तान पर छिड़कें इसे दोस्तों आपके घर में सुक समर्दी और धन की वरसात होगी दोस्तों आपका लकी रंग और लकी आंग क्या है दोस्तों आपका लकी रंग गुलावी है और लकी आंग पाँच है दोस्तो भागवान मालक्षमी का आशिरवात आप सवी को प्राप्त हो सच्ची दिलशिक कमेंड बॉक्स में जै मालक्षमी जरू लिखें और वीडियो को लाइक सियर जरू करें धन्यवाद